हलो बच्चो वेलकम तो आई यूट्यूब चैनल तो आज हम करेंगे स्टैंडर्ट सेविंथ का चैप्टर नंबर फाइफ ऑपरेशन्स राशनल नंबर्स हमने इसका प्रैक्टिस से 22 शुरू किया है जिसके हमने दो लेक्चर्स अल्रेड़ी अप्लोड कर दिया है पहले लेक्चर में मैंने आपको टाइपस of numbers और यह फर्स्ट क्वेशन कर आया था लेक्चर टू में मैंने आपको इसका second question कराया था आज हम करेंगे इसका लेक्चर 3 जिसमें हम आगे का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे अब यह आगे का practice set काफी simple है इसमें से काफी सारा part हम लोगों ने six standard में already cover किया है लेकिन मैं assume कर रहा हूँ कि आपने six standard में नहीं किया होगा क्योंकि covid के कारण बहुत सारे chapters omit कर दिये गए थे इसलिए हम एकदम basic से इसको सीखेंगे चलो शुरू करते हैं question number 3 तो इसमें third question दिया है multiply the following rational numbers हमने additional subtraction कर दिया rational numbers का यह देखो number upon number number के उपर number क्या होता है rational number होता है ना नीचे 0 नहीं होना चाहिए बस तो उसको rational number गोलते हैं हमको इससे multiply करना है तो multiply कैसे करेंगे एकदम ही time pass है है multiply करने के लिए कोई दिमाग नहीं लगाना आपको सीधा numerator से numerator multiply करना है and denominator से denominator क्या आता है देखो 3 2's are 6 and 11 5's are 55 अगर यहां पे कुछ cut हो रहा होता तो हम cut कर देते लेकिन कुछ भी cut नहीं हो रहा सीधा multiply करना है बस यह इसका final answer है simple है ना सिर्फ multiply करना है tables तो आता होगा आपको 3 और 11 का तो उसमें तुरंट आ जाएगा video pause करके देख लो जल्दी से next वाला करते हैं तो यहां पे भी देखो बीच में multiplication का sign तो हम लोग क्या करेंगे numerator से numerator multiply होगा and denominator से denominator लेकिन यहां पे एक table में cut हो रहे है ना देखो यह 12 और 15 एक table में जाते हैं तो हम लोग उसको cut करेंगे 3 4s are 12 and 3 5s are 15 बस और तो कुछ cut नहीं हो रहा अभी जो बचा उसको multiply कर दो 4 into 4 आ गया 16 upon 5 into 5 क्या आएगा 55 5 into 5 आएगा 25 तो यह second वाले का answer आ गया 16 upon 25 यहां पे कुछ cut हो रहा था same table में जा रहे है इसलिए cut कर दिया यह step में भी cut कर सकते हो आगे जाके लेकिन numbers बड़े हो जाएगे ना तो cut करना difficult होगा है यहां पे numbers छोटे है ना multiply होने के बाद बड़े-बड़े numbers हो जाते हैं इसलिए उसके पहले ही cut कर देने का आया समझ में वीडियो pause कर लो देख लो एक बार क्या किया है मुझे तो समझ नहीं आ रहा वीडियो pause करने क्यों बोल रहा हूँगे यह इतना time pass question है सीधा multiply हो रहा है कोई दिमाग लगाना ही नहीं है इसमें उसने ही बोला है multiply कर रहो तो हमने multiply करके दे दिया उसको चलो next करता है अब उसको लगा कि हमको लग रहा है बहुत easy है तो उसने minus sign दे दिया minus sign से क्या फरक पड़ता है minus के तो सारे rules हम लोगो पता है पहले हम लोग क्या करेंगे पहले लिखेंगे numerator into numerator upon denominator into denominator अब बताओ यह minus है यह plus है ना कुछ नहीं मतलब minus into plus दो अलग-अलग sign कभी भी multiply होगी तो answer हमेशा minus ही आता है ठीक है same sign multiply होगी तो plus आएगा अलग-अलग sign है ना minus और plus अलग-अलग है तो answer हमेशा minus आएगा तो उपर जो भी answer आने वाला है वो minus होगा ठीक है 8 into 3 8,3,024 होता है लेकिन उसके पहले numbers कट कर लेते हैं ना यह सारे numbers देखो 9 और 3 एक में जाते हैं 4 और 8 एक में जाते हैं minus से डरना मत minus को normally handle करेंगे तो 4,1,4,2,0 ठीक है फिर यह 3,1,3 और यह 3,3,0,9 क्या बचा उपर 2 into 1 2 into 1 आगया 2 ओके नीचे क्या आएगा नीचे आपको मिलेगा 3 into 1 which is nothing but 3 तो most इतनो बड़ा question दिया था उसका answer आगया minus 2 upon 3 easy है ना यह आप हमेशा उपर नीचे ही cut कर सकते हैं ऐसे मत करना कि यह और यह दोनों साथ में cut किया इसके साथ यह या यह नीचे उपर और नीचे ही cut हो सकता है आया समझ में ऐसे दिया होगा ना 18 to 4 तो ऐसे मत cut करना 4 1 0 4 2 से दोनों उपर ही है उसके साथ नीचे कुछ होना चे यह cut करने के लिए ओके चलो next करते है 4th question में दिया है 0 upon 6 multiplied by 3 upon 4 question था multiply the following rational number 0 उपर आया तो rational होता है क्या comment में बताओ मुझे होता है के नी definitely होता है 0 अगर denominator में आया ना तो rational number नहीं होता 0 numerator में इधर भी आ सकता है इधर भी आ सकता है लेकिन denominator में 0 नहीं आ सकता तो इसको भी हम लोग लिखेंगे आपको solution already मुझे पता है समझ आ गया है लिकिन फिर भी लिखो 0 multiplied by 3 numerator is equal to 0 यहाँ पर numerator 3 है तो numerator into numerator and denominator into denominator अब यहाँ पर ना फाल्तु की मेहनत करने की जरूरती नहीं है जैसी यह 0 से multiply होगा answer क्या आएगा 0 into 3 30 आता है क्या 0 into 3 आ जाएगा 0 0 upon कुछ भी आए क्या फरक पड़ता है यहाँ पर 24 आए 6 into 4 multiply करके 24,000 आए तो भी फरक नहीं पड़ता उपर 0 आ गया ना तो इसका answer क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 0 चाहिए तो इसका एक और step देको ऐसे लिख सकते हो 0 into 3 0 6 into 4 24 आपको table लिखने का शौक है तो 0 divided by 24 0 को 24 parts में डिवाइड करो 0 को डिवाइड कर सकते हो क्या 0 मतलब कुछ है यह नहीं तो answer 0 ही आता है तो यह वाला जो step है लिखने की जरूरत नहीं है सीधा इसके बाद आप यह लिख सकते हो क्योंकि 0 multiplied by 3 is 0 आया समझ में ओके तो अभी हम लोगों ने 3rd question कर लिया 3rd का 1st, 2nd, 3rd and 4th किया अब 4th question करते हैं 4th question में दिया है write the multiplicative inverse अभी सुनने में multiplicative inverse ऐसा लगता है क्या लाट गएगा capital पूछ लिया लेकिन बहुत जादा simple है 1st question से शुरू करते है तो लिखा है write the multiplicative inverse पहला है 2 by 5 एक तो सबसे बड़ी गलती ऐसे मत करना कि इदर लिख देना equal to और answer लिख दिया equal to मत लिखना क्योंकि multiplicative inverse directly equal to नहीं आता तो यहां पे आप try करो कि ऐसा arrow डालता हो ठीक है जो भी fraction दिया है उसको उल्टा गुमा देंगे तो आ जाएगा आपको multiplicative inverse सिर्फ fraction को उल्टा गुमाना है मतलब जो denominator है वो numerator बन जाएगा जो numerator है वो denominator बन जाएगा बस इतना साही करना है तो 2 upon 5 का multiplicative inverse क्या आएगा 5 upon 2 बापरे इतना difficult समझ मैं है कितना simple है सिर्फ उल्टा क्या है लिग इधर equal to मतलिकना है जे नहीं तो आप बोल रहे है 2 upon 5 और 5 upon 2 equal है तो तो maths खतम हो गया इधर ही आगे कभी जिंदीक में maths करना ही नहीं पड़ेगा 2 upon 5 equal to 5 upon 2 हो गया तो ठीक है तो equal to मत डालो arrow डालो यहां पर minus 3 upon 8 का multiplicative inverse पूछा है जब भी कोई simple question आ रहा होगा ना textbook वाले negative sign गुसा कर वहाँ पे अपने को डराते हैं लेकिन हमको तो negative sign बहुत पसंद है मुझे पता है मुझे पसंद है आपको नहीं लेकिन आपको भी पसंद आ जाएगा अभी सबसे पहले क्या आएगा इदर 8 है denominator तो वो बन जाएगा numerator 3 है numerator तो वो बन जाएगा denominator आप पता है आप minus देखके confused हो रहे हैं minus को उधर ही रखो कोई फरख नहीं पड़ता minus नीचे लिखो उपर लिखो लेकिन उपर लिखेंगे तो जादा अच्छा दिखता है ऐसे लिखेंगे न है 8 upon minus 3 इसका मतलब यह होता है इसका मतलब और इसका मतलब same है minus उपर लिखो या नीचे लिखो तो ऐसे ही लिख दो ठीक है मैंने क्या किया यहां पर मैंने पहले माइनस को इग्नोर किया 3 अपॉन 8 एना तो उसका मुल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स आएगा 8 अपॉन 3 8 उपर जाएगा 3 नीच आएगा और जहां पर माइनस है माइनस उदर ही देगा ओके यहां पर क्या आएगा कमेंट सेक्षिन में मुझे बताओ इसका मुल्टिप्लिकेटिव इन्वर्स क्या आएगा बहुट डिफिकल्ट है दिमाग लागे करना मजाग कर रहा हूँ बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है यह कमेंट में जवाब चलो देखो क्या आएगा इसका इक्वल तो मच डालना पहले तो जो डिनॉमेटर 39 वह बनजाएगा निूमरेटर और निूमरेटर बनजाएगा डिनॉम्रेटर ऑपर मैनस साइन है तो मैनस तो आने ही वाला है अब 7 में तो दिनॉमरेटर ही नहीं है बुद्धि शाली लोग बोलेंगे यारे इसका तो मु नीचे कुछ ले लेते हैं, इसके नीचे 1 होता है, 7 divided by 1, 7 होता है ना, तो 7 को आप 7 divided by 1, 7 upon 1 लिख सकते हैं, अब इसका multiplicative inverse क्या आएगा, numerator क्या है, 7, तो वो बन जाएगा अपना denominator, और denominator 1 है, वो बन जाएगा numerator, ओके, अब यहाँ पे इन्होंने बहुत सारी चीज़े mix करती, minus 7 integer 1 upon 3, तो सबसे पहले तो हम इसको किस में convert करेंगे, इसको हम लोग normal fraction में convert करेंगे, तो कैसे करेंगे, यह minus sign ऐसे ही रहने दो, यह क्या होता है, 3 7s are 21, 21 plus 1, 22, तो यह आ जाएगा आपको 22 upon 3, या देना कैसे करते हैं, 3 7s are 21, 21 plus 1, 22, 22 upon 3, minus को मत दिखना, ऐसे मत करना, 3 into minus 7, minus को मैंने अलग से रख दिया, ठीक है, अब यह तो same number से ही मैं खेल रहा हूं, number के साथ कुछ inverse minus नहीं निकाला, तो यह equally अब तक, ठीक है, तो यह आ गया minus 22 upon 3, तो इसका inverse क्या आएगा, इसका inverse आएगा, पहले तो denominator क्या बन जाएगा, numerator, numerator बन जाएगा, denominator, तो यह 3 जो है वो बन जाएगा आपका numerator, और 22 जो है, वो बन जाएगा denominator, आगे minus sign है न, वो minus sign वैसे का वैसा रहेगा, तो आजाएगा minus 3 upon 22, तो यह थोड़ा अलग हो गया न, देखो question क्या था और answer क्या है, क्योंकि mixed number दिया था न आपको, तो mixed number को पहले आप लोग ने normal fraction में convert किया, आप लोग भी करना अलग से, ठीक है यह करवट किया, फिर इसको हम लोग ने multiplicative inverse दाले, यहाँ पर equal to क्यों डाला है, क्योंकि यही number को मैंने calculate किया, यह तो मैंने inverse लिखा न, उल्टा फुल्टा कर दिया, उल्टा फुल्टा सेम number नहीं होता न, इसको उल्टा फुल्टा करके हम लोग ने नया number बनाया, यह उपर गया, उल्टा फुल्टा फुल्टा, ठीक है, आया समझ में, अच्छा इसमें, यह जो last वाला मैंने कराया, इसमें यह minus, अगर यहाँ पे दिया हो न, suppose इधर लिखा होता, तो भी सेम होता, मैंने बीच में लिखा था, यहाँ पे लिखा वो भी सही है, यहाँ पे लिखा था, वो भी सही है, दोनों जोगे मट डाला नहीं, तो minus into minus plus हो जाएगा, या तो इधर 3 के सामने लिख दो, या minus यहाँ पे लिख दो, 22 के सामने भी लिखते हैं, तो भी right आता है, लेकिन teachers को पसल नहीं है, पता नहीं क्यों, उनको denominator से या फिर दर नहीं लिखते हैं, और बीच में लिखते हैं, ठीक है, दोनों correct answer है, तो अलग answer दिखा तो ऐसे मत्सोचो गलत किया हुआ है, यह minus sign का मतलब क्या है, यह पूरा number एक negative number है, ठीक है, वो minus मैं इधर डालूं, या इधर डालूं, या इधर डालूं, तीनों में से कि 5th question में दिया है, carry out the divisions of rational numbers, हमने addition कर लिया, subtraction कर लिया, multiplication कर लिया, अब divisions of rational numbers करना है, अब divisions of rational numbers में हम लोग एक concept यूज करेंगे, जो अभी हम लोग ने इसके previous question में सीखा था, multiplicative inverse, तो जब भी आपको बीच में division देखे ना, हम लोग इसको जबरदरस्ती multiply में convert कर देंगे, क जब भी multiplication करना हो division को, तो क्या करते हैं, पहले तो यह 40 upon 12 ऐसे लिख दिया, ठीक है, यह जो division है, इसको लिखा multiplication, लेकिन इसको division को multiplication लिखाना, तो उसके बाजू में जो यह है न, यह बुरा मान जाता है, यह बुलता है, division था, अभी तुम उसको multiplication कर रहे हो, तो इसको बनान हो जाता है, तो जैसे ही division को multiplication किया, आप लोग इसको घुमाद हो, घुमाद हो मतलब multiplicative inverse, तो 10 upon 4 का multiplicative inverse क्या हो जाएगा, 4 upon 10, बस इसके बाद, जैसे normally multiplication करते हो, वैसे ही normally multiplication करो, cut हो रहाएगा है यहापे कुछ, देखो अच्छे से cut हो रहा है न, यह 0 के साथ, यह 0 cut हो which is 4 upon 3 into 1 which is 3, डर लग रहा है तो डरो मत, आठ question दिये हैं इसमें, पहला question solve किया है, दो, तीन और question कराऊँगा न, एकदम simple लगेगा, क्या किया है मैंने, division को जबरदसी multiplication लिखा, ऐसे free में नहीं लिख सकते हैं, अगर division को multiplication दिया, तो इसको जूला की लाना पड़ता है, तो अब यहाँ पागल लोगों ने दोनों जगे माइनस दिया, ऐसे ही बच्चे माइनस से डरते हैं, तो अभी माइनस को देखो ही मत, ठीक है, जिससे डर लगता है, आपन देखते हैं न, कि है ही नहीं वो, वैसे ही हम यहाँ पर क्या करेंगे, division है देखो बीच में, तो पहले उपर आजाएगा, and 11 नीचे आजाएगा, अभी इसमें देखो, माइनस थाना उपर, तो माइनस तो ऐसे का ऐसा रहेगा, ओके, अब नेक्स्टेप में क्या करेंगे, अच्छा, इसके प्रिवेस क्वेशन में भी मैंने एक स्टेप नहीं बताया, फिर से बताता हूं चलो वो question भी, लेकिन पहले यह देख लेता है, numerator से numerator multiply करो, and denominator से denominator, okay, कुछ cut नहीं हो रहा है यहाँ पे, minus into minus, same signs अगर multiply होती है, तो answer हमेशा plus आता है, देखो, plus into plus किया, तो भी plus, minus into minus किया, तो भी plus, same sign multiply हो रही है, तो minus into minus आजाएगा, plus, 10, 10,000 आजाएगा, 100, upon, 11, 11,000 क्या हो जाएगा, 121, plus sign हमेशा लिखते हैं क्या, कुछ नहीं लिखा मतलब plus होता है, तो यह plus मतलिखो, चलेगा, minus जबर्दस नहीं दिखाना पड़ता है, plus, कुछ नहीं मतलब plus होता है, अगर यहाँ पे नहीं लिखा है, इसका मतलब plus ही है, तो मतलिखो, आया समझ में, इसको उल्टा किया, multiplicative inverse के आएगा, 10 upon 11, minus है तो minus ही आएगा, multiplicative inverse ने, फिर numerator से numerator में लिखा है, denominator से denominator multiply, ओके, अब यहाँ पे मैंने directly ऐसे किया था न, इसमें एक और extra step बता रहा हूं, वो देखलो कैसे आएगा, यह से हुआ था न, 10 upon 4 को 4 upon 10 लि denominator multiply, अब इसको cut करो, क्या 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 cut करो, 10 1000, 10 4000, और 4 1000, 4 3000, क्या बचा, 4 into 1, 4 upon 3 into 1, 3, same answer है, सिफे एक extra step बता दिया, multiplication का, यह बता ना step, छोड़ना मत, ओके, आया समझ में, second वेला ऐसा किया था, वीडियो pause करके यह भी देखलो, इक पार अच्छे से, अभी भी नहीं समझाए, tension मतलो, सिफ दो question किया है, दो, तीन और करेंगे, एकदम simple लगेगा, एक ही strategy है, division को जबरदस्ती multiplication में convert करो, अगर convert किया, तो उसके बाद, जो भी है, उसको जूला किलाने का, जो नीचे है, वो उपर, जो उपर है, वो नीचे है, okay, multiplicative inverse बोलते हैं उसको, next करते हैं, यहाँ पर फिर से, minus 7 upon 8, divide by minus 3 upon 6, तो कैसे करेंगे, minus 7 upon 8 को ऐसे लिख देंगे, division को जबरदस्ती लिखेंगे, multiplication, जैसे ही division को multiplication लिखा, यहाँ पर 3 नीचे जाएगा, और 6 उपर जाएगा, minus जिदर है, उधर ही रहेगा, 6 upon 3, ठीक है, अब, यह ऐसे, minus है तो bracket डाल देने का, थाकि confusion ना, ठीक है, फिर यह आजाएगा, numerator into numerator upon denominator into denominator, ऐसे ही है न, देखो, 7 into 6, यह वाला, minus minus 2 लगे है, and 8 into 3, कुछ कट हो रहाएगा, देखो, 6 और 8, एक टेबल में जाते हैं, 3 और 6 भी एक टेबल में जाते हैं, तो पहले 3 में, कट करते हैं, 3 1s आर 3, 3 2s आर 6, फिर 2 1s आर 2, 2 4s आर 8, अब क्या आ जाएगा, next step, minus into minus हो जाएगा, plus, 7 into 1 बचा ना, खाली, 2 भी कट हो गया, सिर्फ 1 बचा, तो 7 into 1 हो जाएगा, 7 upon, 4 into 1 क्या होता है, 4 into 1 हो जाएगा, 4, अगर plus से confusion हो रहा है, तो next step में सिर्फ ऐसा लिख सकते हो, 7 upon 4, आगे कु minus को देखे, डरों मत, कुछ फरक नहीं परता है हम लोग को, हम लोग को सिर्फ divide को multiply करने का और इसको उल्टा गुमा देने का, बस, उल्टा गुमाते हो, गयाद रखना, multiplicative inverse में भी ने आपको सिखाया था, minus है, तो inverse करेंगे, तो भी minus रहेगा ही रहेगा, ऐसे चला नहीं जाएगा, done, फोत वाला करूं क्या, अब फोत वाले में, और थोड़ा उसने मस्ती किया, क्या किया, बाजु वाले में denominator दिया ही नहीं, अगर, denominator नहीं दिया, तो वो तो हमको पता है कैसे दिने का, तो पहले हम लोग question को लिख देते हैं वापस से, यह ऐसा है न, minus 4, उसका denominator नहीं था, तो उसको denominator दे दिया, 1, अभी तक मैंने division को division ही रखा है, सिफ minus 4 को लिखा, minus 4 upon 1, क्योंकि हमको उल्टा घुमाना होगा, तो नीचे कुछ होना चीए न, तो ही वो उपर जाएगा, अब next step में हम लोग क्या करेंगे, यह division को multiplication बना देंगे, तो क्या हो जाएगा, यह 2 upon 3 तो ऐसे ही आएगा, यह division बना multiplication, तो क्या हो जाएगा, 1 उपर 4 नीचे, उपर minus था न, देखो, 1 उपर 4 नीचे, उपर minus था, तो minus तो रह गए रहेगा, और bracket डाल देने का था कि confusion ना हो, अब तो easy हो गया, multiplication में क्या होता है, numerator into numerator, denominator into denominator, तो आजाएगा, 2 multiplied by minus 1 upon 3 multiplied by 4, अब यह 2 क्या के कोई sign नीचे, मतलब क्या है वो, plus है ना, कोई sign नीचे मतलब plus, ठीक है, अब cut करते हैं, यह 2 ones are 2, 2 twos are 4, और तो कुछ cut नीचे हो रहा, plus 1, यह plus 1 है, into minus 1, तो plus into minus, अलग-अलग sign multiply होगी, तो answer हमेशा minus आएगा, अलग-अलग तो minus, तो इसका अंसर क्या minus, 1 into 1, 1 into 1, बहुत difficult table है, table book में check करो, 1 आएगा answer, और नीचे का है, 3 multiplied by 2, which is 6, देख लो, यहाँ यहाँ पे, 3 twos are 6, खतम हो गया, एक extra step क्या था इसमें, इसको denominator नहीं दिया, तो हमने denominator उसको 1 दे दिया, बस, बागी सब तो previous question जैसा ही है, और यहाँ पे एक ही number minus था, तो minus into minus करके plus नहीं हुआ, last तक minus विचार आके लारा ही answer में, वीडियो पॉस करके देख लो एक बार, खुद के notebook में copy भी करना है, next करते हैं, अब time pass की हद, mixed numbers दे दिया है, देखो यहाँ पे, तो mixed numbers को पहले हम लोग normal fraction में convert करेंगे, कैसे करेंगे, वो तो हम लोग already आता है, तो division चेंज नहीं करा हूँ, भी division ही रहन दे रहा हूँ, 5, 2, 10, plus 1, 11, तो numerator आ जाएगा 11, denominator तो 5 ही है उसका, division को division ही रखा है, इसलिए उल्टा फुल्टा कुछ मत करो, इधर देखो denominator 6 है, तो यहाँ पे भी denominator 6 ही रहेगा, लेकि numerator क्या आएगा, 6, 5, 30, plus 3, 33, तो question हमने convert कर दिया difficult numbers दिख रहे थे लेकिन को simple बना दिया, अब simple हो गए तो division को multiplication कर देंगे, कैसे होगा देखो, 11 upon 5 को ऐसे ही रखा, division को बनाया multiplication, तो यह 6 उपर आ जाएगा, 33 नीचे आ जाएगा, अब multiplication तो बहुत ही simple है, numerator होगा numerator से multiply, and denominator होगा denominator से multiply, तो अभी cut करके देखो, 11 और 33 एक में जाते हैं, 11 1,000, 11 3,000, फिर 3 1,000, 3 2,000, और कुछ तो एक table में जा नहीं रहा है, तो final answer लिखेंगे, उपर क्या आएगा, 1 into 2, 2 upon, नीचे क्या देखो, 5 into 1, क्या आएगा, table book में check कर लो, 5 into 1 आ जाएगा, 5, easy है न, इतना difficult question दिया था, और आगया 2 upon 5, hero बनके rule मत बनाना, एक है, वो आगया, answer कुछ भी आ सकता है, पूरा method follow करना, ऐसी मत लिखना रहे है, यह ऐसा है, तो 2 upon 5 लिख देंगे, अगर यहां पर 4 होता है, तो answer 4 upon 5 हैगा, ऐसा कुछ rule नहीं है, ठीक है, अपना खुद का मत बना, next करते हैं, copy कर लिया, notebook में, नहीं किया तो video pause करके कर ल करके चेक करना, कर दो video pause, ऐसे आया होगा आपको, minus 5 upon 13 ऐसे रहन दिया, division को बनाया multiplication, तो यह उल्टा हो जाएगा, 26 उपर 7 नीच है, फिर multiplication तो बहुत ही सिंपल है, numerator से numerator multiply, denominator से denominator multiply, 13 और 26 एकी table में जाते हैं, तो 13 बन जार, 13 तो जार, और कुछ कट नहीं हो रहा है, minus 5 इंट प्लस न, minus into plus क्या होता है, minus, नीचे बचा 1 into 7, which is 7, तो answer आगया, minus 10 upon 7, आया आपको right answer, तो comment में मुझे बताओ कि हम लोग ने खुद से किया 6th question, और हमने उसका सही answer निकाला है, नहीं आया सही answer, तो भी tension मतलो, आगे और दो questions है, वहाँ पर सही निकाल लेना, ओके, चेक कर लोग कहां पर mistake किया है, चलो next करते है, 7th question में दिया है, 9 upon 11 divided by minus 8, हम लोग ने एक question अलरड़ी ऐसा किया है, यहां पर minus 8 को पहले, खुश करना पड़ेगा, उसके नीचे कुश नहीं है, तो नीचे कुश देना पड़ेगा उसके, एंफिर इसको solve परेगा, ये भी खुद से करना है, करो वीडियो pause और अभी क्या भी खुद से करो, ऐसा मत सचो सब कुछ हमवक दे रहा हूँ, मैंने आपको 5 question पहले solve कर रहा है, उसके बाद आपको खुद से करने को दे रहा हूँ, ठीक है, कर दो वीडियो pause, ऐसे आ गया होगा, पहले minus 8 को लिखा, minus 8 upon 1, denominator नहीं है बिचारे के पास, तो उसको denominator दिया, 9 upon 11 तो ऐसे ही copy किया, division भी ऐसे ही copy किया, जैसे ही division को multiplication बनाया, 9 upon 11 तो ऐसे ही रहेगा, लेकिन, यह minus 8 upon 1 क्या हो जाएगा, उल्टा, 1 उपर जाएगा, 8 नीचे आएगा, minus, उदर का उदर, ठीक है, फिर, यह तो multiplication हो गया, हो तो easy है, numerator स sign नहीं है, मतलब plus, plus into minus, अलग-अलग sign multiply रहा है, तो answer minus ही आएगा, अलग-अलग है ना, plus और minus, तो answer minus आएगा, 9 into 1, 9, 11 into 8, 88, खतम हो गया answer, easy है, कहीं पर mistake किया गया, check करो sign mistake नहीं किया है न, done, next करते है, और यह बापर, next में तो उपर, first volume में denominator नहीं दिया, अब क्या करने गा, क्या क्या करने का, same method है, पहले के पास numerator है, denominator नहीं यह तो 5 को क्या लिखा, यह 5 को नीचे 1 दे सकता हूँ न, तो 5 को लिखा, 5 upon 1, अच्छा, यह 5 नीचे लिखा, जैसे 5 upon 1 लिखा, तो आपको numerator, denominator, same height पे लिख सकते हैं, ठीक है, ऐसा लिख सकते है, division को division रहने दिया, और 2 upon 5 को 2 upon 5 लिखा, लेकिन जैसे ही, यह 5 upon 1 ऐसे लिखा, division को multiplication बनाया, तो उसके बाद जो आ रहा है न, उसको उल्टा कर देने का, denominator 5 उपर आ जाएगा, and numerator 2 नीचे आ जाएगा, अब multiplication तो बहुत ही time pass है, numerator से numerator multiply, denominator से denominator multiply, तो 5 into 5 upon 1 into 2, कुछ कट हो रहा है क्या, कुछ भी क नहीं हो रहा, दोनों prime numbers है, तो 5 into 5 आ जाएगा 25 upon 1 into 2 आ जाएगा 2, खत हम यही answer, simple है न, आगे नहीं दिया था, उससे क्या फरक पड़ था, आगे पीछे कहीं पे भी नहीं दिया हो, denominator नहीं है, तो 1 तो लहीं सकते हैं, तो इसको denominator दे दिया, फ्री में, आया समझ में, तो ह हो गया, तो आज lecture 3 में मैंने आपको question 3 कराया, उसके 4 questions कराया, question 4 कराया, उसके भी 5 questions solve कराया, question 5 कराया, उसके all 8 questions solve करा दिये, and इसी के साथ हमारा practice set 22 यहां पे खतम हो गया, तीन lectures किये हम लोग ने practice set 22 के, पहले lecture में, theory, types of numbers हो सब सिखा और first question किया, second lecture में सिर्फ second question किया, third lecture में 3, 4, 5, पूरा खतम किया, practice set 22 हो गया, अगर आपने आगे के वीडियो नहीं देखे ना, तो यहां पे right side में corner में playlist का link आएगा, उसमें आपको line wise सारे practice set मिल जाएगे, ठीक है, तो lecture 1, lecture 2 भी वहां पे practice set 22 का मैंने तिया हुआ है, वीडियो पसंद आया तो like ज़रूर क किया है, तो subscribe करना न भूले, क्योंकि मैं ऐसे ही सारे practice set के detailed solutions upload करते रहेंगे, bell icon पर भी click कर दीजिए, ताकि जैसे ही मैं practice set 23 upload करूँ, आपको notification आ जाए और आप कोई भी important lecture मिस ना करें, comment section में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ए lecture कैसा लगा, thank you so much for watching this video,